अब अध्ययन करेंगे ग्यारहवीं बायोलॉजी के अंतर्गत जो किंगडम मोनेरा चैप्टर है, इसके अंतर्गत हम लोग जो टेस्ट लिए थे उस टेस्ट का जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसका यहाँ पर हम लोग आज अध्ययन करेंगे। ठीक है, इससे पहले हम लोग किंगडम मोनेरा के अंतर्गत एक और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो टेस्ट लिए थे उसका अध्ययन किए थे। उसमें भी कहना चाहिए जो Neet लेवल का जो क्वेश्चन है, जो Pgt लेवल का क्वेश्चन है, या फिर विभिन्न कंपटीशन परीक्षा में जो टफ कंपटीशन परीक्षा होते हैं उनमें जो क्वेश्चन आते हैं उस स्तर का यहाँ पर क्वेश्चन आपको मिलेगा। कई बार ये देखा जाता है कि ऐसे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलते हैं, परीक्षा दिलाने के बाद हमको ये महसूस होता है कि ये क्वेश्चन तो अपने बुक में था ही नहीं, तो ये क्वेश्चन कहाँ से आया। तो इससे पहले आप लोग थ्योरिकल अध्ययन करिए, मेरे यूट्यूब चैनल का अध्ययन करिए, उसके बाद आप लोग अधिक से अधिक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग एक प्रैक्टिस के रूप में करिए, तभी आपको एक विशेष रूप से लाभ मिलेगा। क्लियर? ये बहुत अच्छी एक प्लेटफॉर्म है। यदि कोई स्टूडेंट Neet का तैयारी करना चाहते हैं तो आप जैसे ही दसवीं पास होते हैं मेरे यूट्यूब चैनल को आप तुरंत सब्सक्राइब करिए और अधिक से अधिक वीडियो को आप लोग अध्ययन करिए। ठीक है, आप बारहवीं बायोलॉजी में, Neet बायोलॉजी में आप अधिकतम अंक ला सकते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का ये पहला क्वेश्चन। वह प्रक्रिया जिसमें जीवाणुओं के लैंगिक जनन में वायरस प्रयुक्त होता है कहलाती है। वह प्रक्रिया जिसमें जीवाणुओं के लैंगिक जनन में वायरस प्रयुक्त होता है क्या कहलाती है? आप लोग को पता होगा, पहले के वैज्ञानिक ये मानते थे कि जीवाणुओं में लैंगिक जनन होता ही नहीं है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता ही नहीं है। लेकिन बाद में कहना चाहिए जो लेडरबर्ग साइंटिस्ट है, ग्रिफिथ है, टेटम है, जिंडर है, इन सब ने मिलकर ये बताया कि नहीं, जीवाणुओं में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और मुख्य रूप से कहना चाहिए तीन प्रकार से होता है। ठीक है, तीन प्रकार का नाम होता है ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, कंजुगेशन। जो जीवाणुओं में जो लैंगिक जनन होता है मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है। एक होता है ट्रांसफॉर्मेशन, उसके बाद होता है ट्रांसडक्शन और तीसरा होता है कंजुगेशन। आप लोगों को पता होगा जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है इसमें विशेष रूप से ग्रिफिथ ने अध्ययन किए थे 1928 में। ग्रिफिथ और उनके दो तीन सहयोगी वैज्ञानिक थे, अवेरी, मैक्लियाड, मैककार्टी उनके सहयोगी वैज्ञानिक थे।
इन्होंने मिलकर ट्रांसफॉर्मेशन का अध्ययन किए थे, रूपांतरण का अध्ययन किए थे डिप्लोकोकस न्यूमोनी बैक्टीरिया और चूहे पर। डिप्लोकोकस न्यूमोनी जो बच्चों में निमोनिया रोग उत्पन्न करते हैं, इनकी दो स्ट्रेन होती है, स्मूथ और रफ। एक स्ट्रेन रोग उत्पन्न करती है और दूसरा स्ट्रेन रोग उत्पन्न नहीं करती है। ये इस पर आधारित है। ट्रांसडक्शन, ट्रांसडक्शन इनका खोज कहना चाहिए लेडरबर्ग और जिंडर नामक साइंटिस्ट ने किए हैं। और तीसरा है कंजुगेशन, इसमें दो जीवाणु आपस में चिपक जाती है और अनुवांशिक पदार्थ का आदान प्रदान करते हैं। इनका खोज कहना चाहिए लेडरबर्ग और टेटम ने किए हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि जीवाणु के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वायरस प्रयुक्त होता है, तो उत्तर क्या है यहाँ पर? ट्रांसडक्शन। उत्तर क्या है यहाँ पर? ट्रांसडक्शन। ट्रांसडक्शन में ही कहना चाहिए वायरस प्रयुक्त होते हैं। तो वायरस क्या है? एक बैक्टीरियोफेज। क्या है? एक बैक्टीरियोफेज, जीवाणु भोजी। हिंदी नाम क्या होता है इसका? जीवाणु भोजी, जो जीवाणु को भोजन के रूप में ग्रहण करता है। तो इसी वायरस का प्रयोग किया गया था। कई बार कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट्स, जीवाणु भोजी मतलब जीवाणु है, जीवाणु भोजी मतलब जीवाणु है, नहीं, जीवाणु भोजी एक वायरस है जिसमें डीएनए सिंगल स्ट्रैंड या फिर डबल स्ट्रैंड होते हैं। यहीं पर एक और क्वेश्चन बनते हैं, जो गंगा नदी का जल होता है कई सालों तक खराब नहीं होती है क्योंकि उसमें बैक्टीरियोफेज पाए जाते हैं, जीवाणु भोजी पाए जाते हैं। जो जीवाणु उत्पन्न होते हैं वैसे ही उसको भोजन के रूप में ग्रहण कर लेते हैं। तो ट्रांसडक्शन, उत्तर क्या है? ट्रांसडक्शन। आप बारहवीं वाले जानते होंगे, हर्षे एवं चेज दो साइंटिस्ट है। हर्षे एवं चेज, इन वैज्ञानिकों ने बैक्टीरियोफेज और ई कोलाई की सहायता से ये सिद्ध किए थे कि डीएनए ही क्या है, अनुवांशिक पदार्थ है। ये क्वेश्चन भी कई बार आता है कि किन वैज्ञानिकों ने अपने प्रमाण से सिद्ध किया कि डीएनए का अनुवांशिक पदार्थ है, तो उत्तर में होता है हर्षे एवं चेज का प्रयोग उन्नीस सौ इक्यावन। वो प्रयोग कौन सा है? ट्रांसडक्शन। और क्या लिए थे वहाँ पर? बैक्टीरियोफेज और ई कोलाई नामक बैक्टीरिया को लिए थे। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, जीवाणु में साधारण कायिक जनन होता है।
या किस जनन द्वारा जीवाणु के क्लोन का निर्माण होता है। आप लोग को मैं बताया था जीवाणु में तीन प्रकार से प्रजनन होता है। किसी बुक में दो प्रकार लिखा रहता है, किसी बुक में एसेक्सुअल और सेक्सुअल ही लिखा रहता है, जबकि ये Neet में आया हुआ क्वेश्चन है। तो Neet में क्वेश्चन आया हुआ है और यहाँ पर यह क्वेश्चन है जीवाणु में साधारण कायिक जनन होता है, मतलब वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, और कुछ बुक में यही नहीं लिखा रहता है। ठीक है, इसका अर्थ ये नहीं है कि इसमें तीनों प्रकार का होता है, एसेक्सुअल भी होता है, सेक्सुअल भी होता है और वेजिटेटिव भी होता है। कई पुस्तकों में कायिक और एसेक्सुअल दोनों को मिलाकर एक सेक्सुअल लिख दिया जाता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन केवल एक जीव में होती है, दो जीवों की आवश्यकता नहीं पड़ती है और उसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भाग नहीं लेते हैं और इसमें वेरिएशन नहीं होगा, और वेरिएशन नहीं होगा तो विकास नहीं होगा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो जीव भाग लेते हैं, एक ही जाति के दो जीव, एक नर और एक मादा, दोनों के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन भाग लेते हैं, दोनों के गेमेट भी बनते हैं, युग्मक बनते हैं, दोनों गेमेट में फर्टिलाइजेशन होते हैं और आगे चलकर जाइगोट बनेंगे, नए चाइल्ड बनेंगे। वो माता पिता के समान तो रहेंगे लेकिन उसमें वेरिएशन भी होगा। वेरिएशन होगा मतलब विभिन्नता होगा, और विभिन्नता होगा तो आगे चलकर विकास होगा। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से या कायिक जनन से जो उत्पन्न जीव होते हैं वो क्लोन कहलाते हैं, रेमेट कहलाते हैं, क्योंकि इन दोनों विधियों से जो नई उत्पन्न संतान होते हैं अपने माता पिता के सौ परसेंट समान होते हैं, जिसके कारण इसको क्लोन कहा जाता है। क्लियर? तो जीवाणु में कहना चाहिए जो कायिक जनन होते हैं जनरली तौर पर अधिकांश बाइनरी फिजन होते हैं। क्या होते हैं? बाइनरी फिजन। इसका अर्थ यह होता है जैसे कि अमीबा में भी बाइनरी फिजन होता है। मान लो कहना चाहिए जीवाणु का एक कोशिका है और ये कहना चाहिए अमीबा का एक कोशिका है, ये कहना चाहिए धीरे से इस प्रकार के चित्र बनाएगा, इस प्रकार से, और आगे चलकर ये इस प्रकार से दो भागों में क्या हो जाएगा, ये विभक्त हो जाएगा। मतलब मध्य में यहाँ पर एक संकीर्णन उत्पन्न होगा, खांच उत्पन्न होगा, ग्रू उत्पन्न होगी। ये ग्रू धीरे धीरे क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है, और अंत में कहना चाहिए इसको दो जीवाणु में क्या कर देते हैं, विभाजित कर देते हैं, तो बाइनरी फिजन। इसी प्रकार से इसमें अमीबा में भी होता है। ठीक है जी। कुछ प्रोटोजोआ में कहना चाहिए मल्टीपल फिजन भी होते हैं। क्या होते हैं? मल्टीपल फिजन, मतलब मान लो कहना चाहिए एक अमीबा है या फिर कोई भी प्रोटोजोआ है, मतलब एक साथ कहना चाहिए कई अमीबा में टूट जाएंगे, विभाजित हो जाएंगे, तब इसको मल्टीपल फिजन कहा जाता है। तो जीवाणु में जो कहना चाहिए वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है या फिर किस जनन द्वारा जीवाणु के क्लोन का निर्माण होता है, तो कायिक जनन या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से जो बनते हैं वो क्लोन कहलाते हैं, क्योंकि माता पिता के समान होते हैं। तो यहाँ पर बताना है आपको सबसे अधिक कहना चाहिए कौन सा कायिक जनन जीवाणुओं में होती है, तो उत्तर क्या है, बाइनरी फिजन।
ठीक है जी, हिंदी में बोलेंगे द्विखंडन। आगे है यू बैक्टीरिया में लैंगिक जनन होता है। You bacteria मतलब आधुनिक बैक्टीरिया, एक होता है आर्की बैक्टीरिया ओल्ड और यह होता है you bacteria. तो अभी आप लोग को जस्ट बताया था, कुछ वैज्ञानिक पहले बोलते थे कि बैक्टीरिया में लैंगिक जनन नहीं होता है, बाद में कई वैज्ञानिकों ने सिद्ध कर दिया कि इसमें तीन प्रकार से या फिर चार प्रकार से हो सकते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, कंजुगेशन। ठीक है जी, तो यहाँ पर उत्तर क्या आ जाएगा? उपरोक्त सभी। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, ग्रिफिथ ने अपना प्रयोग, ग्रिफिथ ने अपना प्रयोग चूहे व डिप्लोकोकस न्यूमोनी पर किया। ठीक है, तो उत्तर क्या है यहाँ पर? ट्रांसफॉर्मेशन। ये जो ग्रिफिथ नामक साइंटिस्ट है, ये जो ग्रिफिथ नामक जो साइंटिस्ट है, इन्होंने 1928 में एक प्रयोग किया था। प्रयोग डिप्लोकोकस न्यूमोनी और चूहे पर था। ये बारहवीं में विशेष रूप से है। ठीक है जी, ये जो डिप्लोकोकस न्यूमोनी होते हैं, इनके दो स्ट्रेन होते हैं, एक होते हैं स्मूथ और एक होते हैं रफ। एक कहना चाहिए रोग उत्पन्न करते हैं और एक एक रोग उत्पन्न नहीं करते हैं। इनको बारी बारी से कहना चाहिए चूहे के शरीर में इंजेक्ट कराते हैं और इस प्रकार से इन्होंने अपना एक प्रयोग किया था, जिसको कहना चाहिए क्या कहा जाता है? ट्रांसफॉर्मेशन। और ये जीवाणु में होने वाला एक क्या है? ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। क्लियर। आगे है पेनिसिलिन बैक्टीरिया बहुगुणिता को रोकता है क्योंकि, मतलब जो एंटीबायोटिक्स है ये क्या है? ये मेडिसिन है। और जब हमको कहना चाहिए कोई भी बैक्टीरिया से रोग हो गया तो हमारे शरीर में इस बैक्टीरिया की मात्रा क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। जैसे जैसे ये कहना चाहिए मल्टीप्लिकेशन करती है और अपनी संख्या को बढ़ाती है और हम लोग कहना चाहिए अत्यधिक और रोग बढ़ते जाते हैं। क्लियर। तो पेनिसिलिन हम लोग लेते हैं एंटीबायोटिक, पेनिसिलिन लेते हैं एंटीबायोटिक, तो ये क्या कार्य करते हैं बैक्टीरिया में जाकर? तो ये कोशिका भित्ति के निर्माण को रोक देता है। ये जो मान लो कहना चाहिए कोशिका है बैक्टीरिया का, इनके चारों तरफ कहना चाहिए क्या पाई जाती है? कोशिका भित्ति पाई जाती है, मोटी होती है। और ये एंटीबायोटिक डायरेक्ट इसको क्या करता है? जब तक इसको पहले तोड़ेगा, क्या करेगा? तोड़ेगा। तो इसको या तो तोड़ देता है, ये तोड़ेगा तभी ये बैक्टीरिया क्या होगा? नष्ट होगा, अन्यथा नष्ट नहीं होगा। तो कोशिका भित्ति के या तो निर्माण को रोक देता है या फिर इसको क्या कर देता है? नष्ट कर देता है। तो उत्तर क्या आ जाएगा यहाँ पर? सी। क्लियर।
अगला क्वेश्चन है, जो काऊ होते हैं, बफेलो होते हैं, मतलब गाय भैंस होते हैं, मवेशी होते हैं, इनके आहार नाल में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो आपको मैं पहले टेस्ट में ही बताया था, इसमें कहना चाहिए मेथेनोजेंस बैक्टीरिया पाए जाते हैं। कौन सा बैक्टीरिया पाए जाते हैं? मेथेनोजेंस। ये कहना चाहिए एक आर्की बैक्टीरिया होता है। ये क्या होता है? ये आर्की बैक्टीरिया होता है, ओल्ड बैक्टीरिया होते हैं और इनके ये आहार नाल में पाए जाते हैं। इसी कारण कहना चाहिए बायोगैस में हम लोग जब गोबर के खाद को डालते हैं तो वहाँ पर कहना चाहिए कौन सी गैस की उत्पत्ति होती है? मेथेन गैस की उत्पत्ति होती है। क्लियर? इसमें कौन कौन से गैस होती है, इनका विस्तृत जानने के लिए आप लोग फिफ्थ जो यूनिट है इन्वायरमेंटल इशू उसका अध्ययन कर सकते हैं, क्योंकि इन्वायरमेंट से अनेक एग्जामों में क्वेश्चन आते रहते हैं। कई बार हम लोग याद रखते हैं कि बायोगैस में केवल मेथेन ही होता है, ऐसा नहीं है। ये मेथेन कहना चाहिए साठ प्रतिशत होता है, ठीक है। और जो कहना चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड होते हैं, ये कहना चाहिए लगभग तीस से पैंतीस प्रतिशत होते हैं। इसमें कुछ नाइट्रोजन भी होते हैं लगभग पाँच प्रतिशत, और कुछ अन्य भी हो सकते हैं। क्लियर? तो उसमें मेथेनोजेंस बैक्टीरिया आहार नाल में पाई जाती है, जिसके कारण कहना चाहिए ये मेथेनोजेंस बैक्टीरिया या फिर मेथेन उत्पन्न करने के कारण मेथेनोजेंस बैक्टीरिया कहलाते हैं। क्लियर? आगे है जीवाणु में कंजुगेशन की खोज की। जस्ट अभी आप लोग को मैं ऊपर में बताया था लेडरबर्ग व टेटम, लेडरबर्ग व टेटम, इन्होंने कहना चाहिए कंजुगेशन की खोज की। कंजुगेशन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की विधि है, ये पैरामीशियम में भी होता है। इसमें कहना चाहिए दो जीवाणु, मान लो एक जीवाणु है और ये भी कहना चाहिए एक जीवाणु, दो जीवाणु इसमें आपस में क्या हो जाती है, चिपक जाती है और इनका अनुवांशिक पदार्थ इसमें आ जाती है और इनका अनुवांशिक पदार्थ इसमें आ जाती है। मतलब दो जीवाणु बैक्टीरिया चिपक जाते हैं और यहीं पर अनुवांशिक पदार्थों का क्या होता है, आदान प्रदान होता है, इसको कंजुगेशन कहा जाता है। ये पैरामीशियम में भी होती है। इसी प्रकार से कहना चाहिए एक ट्रांसडक्शन होता है। ट्रांसडक्शन का खोज लेडरबर्ग और इनके साथ में कहना चाहिए क्या थे, जेंडर नामक साइंटिस्ट थे। क्लियर? तो यहाँ पर उत्तर है डी। आगे क्वेश्चन है जीवाणुओं में लिंग कारक है। जीवाणुओं में लिंग कारक है, सेक्स फैक्टर है। तो यहाँ पर उत्तर क्या है, ए, एफ कारक, या इसको रेप्लिकान भी कहा जाता है। एफ कारक एक प्लाज्मिड है। एफ कारक क्या है, एक प्लाज्मिड है। प्लाज्मिक एक क्या होता है, वेक्टर होता है, वाहक होता है, जो वहन करने का कार्य करते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और ये कहना चाहिए जीवाणुओं में पाई जाती है, अन्य में नहीं पाई जाती है। डीएनए को काट छांट हेराफेरी करने के लिए जो जेनेटिक इंजीनियरिंग होता है, यहीं पर ये प्लाज्मिड वेक्टर का कार्य करता है। ई कोलाई नामक बैक्टीरिया में ये कहना चाहिए पीबीआर, पी बी आर तीन सौ बाईस नामक क्या पाई जाती है? वेक्टर पाई जाती है। इसी प्रकार से P U C E coli में ही पाई जाती है। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस में टी आई नामक प्लाज्मिड पाई जाती है। तो उसी प्रकार से कहना चाहिए एफ फैक्टर या एफ रेप्लिकान, ये क्या होते हैं? एक प्लाज्मिड हैं। और यही एफ कारक जीवाणुओं के क्या होते हैं? सेक्स फैक्टर होते हैं। क्लियर? आगे है असूत्री विभाजन पाया जाता है। कोशिका में विभाजन जनरली तौर पर तीन प्रकार का होता है। एक होता है असूत्री और एक होता है समसूत्री जिसको माइटोसिस कहते हैं, और एक होता है अर्धसूत्री। ठीक है, ये जो समसूत्री विभाजन होता है ये कहना चाहिए सोमेटिक सेल्स में होता है। किसमें होता है? सोमेटिक सेल्स में होता है, दैहिक कोशिका में होता है। जो अर्धसूत्री होते हैं वो जर्म सेल्स में होते हैं। किसमें होते हैं? जर्म सेल्स। जैसे मानव का जो टेस्टिस और ओवरी है, मानव का जो टेस्टिस और ओवरी वो जर्म सेल्स होते हैं। इस जर्म सेल्स में अर्धसूत्री विभाजन होते हैं मियोसिस। और जो सोमेटिक सेल्स होते हैं हमारे शरीर में जो दैहिक कोशिका होते हैं उसमें समसूत्री विभाजन होते हैं, माइटोसिस। ये माइटोसिस और ये मियोसिस, हिंदी में समसूत्री और ये अर्धसूत्री। तो मियोसिस में कहना चाहिए एक कोशिका से कितने बनते हैं? दो बनते हैं, और दोनों में क्रोमोसोम की संख्या मातृ कोशिका के बराबर होती है। जैसे इसमें छियालीस है तो यहाँ पर दो कोशिका बनेंगे, दोनों में कहना चाहिए क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? छियालीस। नई बनने वाली कोशिका में क्रोमोसोम की संख्या मातृ कोशिका के बराबर। क्लियर? और ये कहना चाहिए जो अर्धसूत्री विभाजन होता है उसमें एक से चार बनते हैं। जैसे कि ये कहना चाहिए जर्म सेल्स है, इसमें क्रोमोसोम की संख्या कितनी है? छियालीस। तो इसमें एक से चार सेल्स बनेंगे, तो पहले एक से दो बनेंगे और उसके बाद दो से चार बनेंगे। एक ही बार आपको चार नहीं बनाना है, एक ही बार चार बनाएंगे तो गलत हो जाएगा। तो इसमें छियालीस है तो इसमें कितना आ जाएगा? तेईस। इसमें कितना आ जाएगा? तेईस। और उसके बाद और आधी नहीं होती है, और आगे आधी नहीं होती है। तो जो मियोसिस डिवीजन होता है अर्धसूत्री होता है, ये दो बार विभाजित होते हैं, पहले और सेकंड। तो इसको कहा जाता है मियोसिस फर्स्ट और इसको कहा जाता है मियोसिस सेकंड। मियोसिस फर्स्ट में आधी हो जाती है और मियोसिस सेकंड में और आधी नहीं होती है। मियोसिस सेकंड को एक प्रकार से माइटोसिस माना जाता है किसके समान होता है ये? माइटोसिस, क्योंकि माइटोसिस में एक से दो बनते हैं और वहाँ पर आधी नहीं होती है। तो इसमें देखिए एक है, यहाँ पर दो बन गया, ये एक है तेईस और यहाँ पर दो बन गया। तो मियोसिस सेकंड को माइटोसिस के समान माना जाता है। तो मियोसिस दो बार होगा, पहला और दूसरा। तो पहले कहना चाहिए एक से दो और यहीं पर आधी हो जाती है, और कुल मिलाकर मियोसिस डिवीजन में एक से कितने बनेंगे? चार बनेंगे। और नई बनने वाली चाइल्ड में, संतान में क्रोमोसोम की संख्या मातृ कोशिका की क्या हो जाती है? आधी हो जाती है। क्लियर? तो यहाँ पर प्रश्न क्या है? असूत्री विभाजन पाया जाता है, तो ये पाई जाती है मुख्य रूप से जीवाणुओं में। माइटोसिस मियोसिस इसमें नहीं होता है। कुछ जीवाणुओं में अर्धसूत्री होता है, मतलब ये एक है, यहाँ पर कितने बनेंगे ये क्लियर नहीं होता है, और क्रोमोसोम की पोजीशन क्या रहेगी क्लियर नहीं रहता है, असूत्री है। ठीक है, तो इसको इंग्लिश में बोलेंगे एमाइटोसिस। ये क्लियर नहीं होता है कि कैसे होगा कि कितने बनेंगे। क्लियर? आगे क्वेश्चन है, स्वतंत्र रूप से भूमि में रहने वाला, स्वतंत्र रूप से भूमि में रहने वाला अवायवीय जीवाणु जिसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन करने की क्षमता होती है। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखेंगे स्वतंत्र रूप से भूमि में रहने वाली फ्री लिविंग जो भूमि में पाई जाती है, एक और बैक्टीरिया उसका ऑप्शन यहाँ पर मैं नहीं दिया हूँ। एक होता है एजेटोबैक्टर, एक होता है एजेटोबैक्टर, ठीक है जी, ये एजेटोबैक्टर इसको फॉलो करेगा, फ्री लिविंग भूमि में पाई जाती है स्वतंत्र रूप से। क्लियर? और यहाँ पर जो क्लोस्ट्रीडियम है ये भी है, ये भी कहना चाहिए भूमि में स्वतंत्र रूप से फ्री लिविंग होते हैं और ये भी भूमि में फ्री लिविंग होते हैं। लेकिन जो क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी होते हैं, एक प्रकार से ये कहना चाहिए क्लोस्ट्रीडियम की जो प्रजातियां होती हैं वो टिटनेस रोग उत्पन्न कर सकते हैं। तो ये जो क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी होते हैं अवायवीय होते हैं, एन एरोबिक रेस्पिरेशन, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में। लेकिन जो एजेटोबैक्टर होते हैं ये वायवीय होते हैं, मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में करते हैं, और दोनों ही नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन मतलब नाइट्रोजन को नाइट्रेट में चेंज करना, जिससे भूमि की उर्वरा शक्ति क्या हो जाती है, बढ़ती जाती है, मतलब नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया है। नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले बैक्टीरिया को नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया कह सकते हैं। तो यहाँ पर केवल अंतर यह है, अवायवीय आएगा तब अब इसको याद रखेंगे क्लोस्ट्रीडियम को, यदि वायवीय आएगा तब किसको याद रखेंगे, एजेटोबैक्टर को। क्लियर? आगे क्वेश्चन है, स्वतंत्र जीवी जीवाणु जो वायवीय है, ठीक है, अभी जस्ट बताया हूँ आप लोग को ऊपर में, स्वतंत्र जीवी जीवाणु फ्री लिविंग बैक्टीरिया ये भी भूमि में पाए जाते हैं और ये वायवीय होते हैं। क्लोस्ट्रीडियम क्या थे? अवायु, एन एरोबिक, और ये क्या होते हैं? एरोबिक, मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में। और ये अप्रकाश संश्लेषणी होते हैं, मतलब फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं और नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन मतलब क्या होता है? वायुमंडल में कहना चाहिए जो अठहत्तर प्रतिशत क्या होते हैं? नाइट्रोजन होते हैं। ठीक है, पौधे इस नाइट्रोजन को डायरेक्ट नाइट्रोजन के रूप में ग्रहण नहीं कर सकते हैं, पौधे नाइट्रोजन को नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। तो जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले बैक्टीरिया होते हैं, चाहे आपका एजेटोबैक्टर हो या राइजोबियम हो या नाइट्रोसोमोनास या फिर नाइट्रोबैक्टर, ये एन टू को पहले एन एच फोर या एन एच थ्री में बदलते हैं, फिर आगे चलकर कुछ बैक्टीरिया एन ओ टू में बदलते हैं, फिर आगे चलकर एन ओ थ्री में बदलते हैं। तो नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलना नाइट्रोजन फिक्सेशन कहलाते हैं। तो यहाँ पर उत्तर क्या है? एजेटोबैक्टर। उत्तर क्या है? एजेटोबैक्टर। ये सहजीवी नहीं होते हैं, फ्री लिविंग होते हैं, वायवीय होते हैं और अप्रकाश संश्लेषणी होते हैं और नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य करते हैं। क्लियर। अगला क्वेश्चन है साइनोबैक्टीरिया, जिसको हम लोग नील हरी शैवाल भी बोलते हैं। ये मुख्य रूप से कहना चाहिए धान के खेतों में पाई जाती है या फिर धान के पौधे वगैरह में पाई जाती है। इसके अलावा किसके कायिक भाग के अंदर भी पाए जाते हैं। ठीक है, तो आप लोग सुने होंगे एक होता है साइकस, एक होता है साइकस। साइकस एक कहना चाहिए जिम्नोस्पर्म होते हैं। जिम्नोस्पर्म के अंतर्गत दो पादपों का हम लोग अध्ययन करते हैं, एक होता है पाइनस और एक होता है साइकस। ये जो साइकस होते हैं, यदि इसके हम लोग रूट का अध्ययन करेंगे, रूट का एनाटॉमी का अध्ययन करेंगे, तो इसमें बहुत अधिक मात्रा में कहना चाहिए कुछ नील हरित शैवाल पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? नील हरित शैवाल बैक्टीरिया पाए जाते हैं, फिर साइनोबैक्टीरिया पाए जाते हैं, जैसे कि एक फ्रेंकिया। क्या होता है? एक फ्रेंकिया नामक बैक्टीरिया पाई जाती है जो साइकस में विशेष रूप से पाई जाती है और ये यहाँ पर नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य कर सकते हैं। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, ऑक्सीजन उत्पादित प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? ऑक्सीजन उत्पादित, जिस प्रकार से जो पौधे होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण करते हैं और ऑक्सीजन को क्या करते हैं? उत्पन्न करते हैं। जिस प्रकार से पौधे ऑटोट्रॉफ्स फोटोसिंथेटिक होते हैं, उसी प्रकार से आपको यहाँ पर एक बैक्टीरिया का नाम बताना है जिसमें कहना चाहिए फोटोसिंथेसिस होता है और ऑक्सीजन भी क्या होता है? उत्पादित होता है। तो उत्तर यहाँ पर क्या है? ओसिलेटोरिया। ओसी या ओसिलेटोरिया एक बैक्टीरिया है जिसमें पौधे के समान क्या होते हैं? प्रकाश संश्लेषण होते हैं और ऑक्सीजन की उत्पत्ति भी होते हैं। क्लियर।
आगे क्वेश्चन है दाल देने वाले पौधे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हालांकि ये अब ज़्यादा नहीं आते हैं, लेकिन ये मुख्य यहीं से कहना चाहिए जो नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया होते हैं उसका अध्ययन किया जाता है। दाल देने वाले पौधे, दाल देने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? लेग्यूम पौधे, क्योंकि लेग्यूमिनोसी कुल के अंतर्गत आते हैं, चाहे आपका अरहर हो, चाहे उड़द हो, चाहे मूंग हो, चाहे अन्य दाल हो। इनके जड़ों में कहना चाहिए एक बैक्टीरिया पाई जाती है। मान लो एक चित्र बनाते हैं, ये मान लो कहना चाहिए दाल देने वाले क्या है, ये पौधे हैं, ठीक है, ये जड़ है, ठीक है जी, ये पौधे हैं, ये भूमि है, ये जड़ है। इसमें कहना चाहिए इस प्रकार से रूट नोड्यूल्स पाई जाती है, गांठ पाई जाती है। क्या पाई जाती है? रूट नोड्यूल्स पाई जाती है। इसको हम लोग इंग्लिश में रूट नोड्यूल्स कहते हैं, ठीक है। हिंदी में कहना चाहिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं? मूल ग्रंथिकाएं। मूल ग्रंथिकाएं, रूट नोड्यूल्स, ये एक गांठ पाई जाती है। वास्तव में कहना चाहिए इस गांठ में कौन सी बैक्टीरिया पाई जाती है? इसमें पाई जाती है राइजोबियम। क्या पाई जाती है? राइजोबियम। तो यहाँ पर राइजोबियम क्या कार्य करती है? नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य करती है। मतलब नाइट्रोजन को आगे चलकर किसमें चेंज करेंगे? नाइट्रेट में। और हमको पता है कोई भी पौधे नाइट्रोजन को इस रूप में ग्रहण नहीं करते हैं, नाइट्रोजन के रूप में किस रूप में ग्रहण करते हैं? नाइट्रेट। तो राइजोबियम और लेग्यूम दोनों के बीच सहजीवी संबंध पाए जाते हैं। क्या संबंध पाए जाते हैं? सहजीवी, मतलब सिम्बायोसिस, ठीक है जी, सहजीवी संबंध पाए जाते हैं। मतलब पौधे इसको रहने के लिए जगह देते हैं, स्थान देते हैं, और राइजोबियम उसके बदले में नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य करते हैं और नाइट्रोजन पौधे को प्रदान करते हैं। जब दोनों को लाभ होता है तब उसको सहजीवी या फिर सिम्बायोसिस कहा जाता है। क्लियर। इसी कारण कहना चाहिए जो कृषि वैज्ञानिक है वो किसानों को कहना चाहिए क्रॉप रोटेशन पर ध्यान देते हैं। क्रॉप रोटेशन मतलब फसल चक्र, मतलब यदि किसी भी भूमि में आपको ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन प्राप्त करना है तो आपको क्रॉप रोटेशन अपनाना पड़ेगा। मतलब एक बार दलहनी फसल दाल देने वाले और एक बार अदलहनी, मतलब आप धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, राई ये सब ले सकते हैं। तब भूमि की उर्वरा शक्ति क्या होती जाती है? बढ़ती जाती है। तो उत्तर यहाँ पर क्या है? राइजोबियम। क्लियर।
आगे है नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, जैसे नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोबैक्टर, ये सब क्या कार्य करते हैं? तो जस्ट अभी आप लोग को ऊपर में बताया था, जो कहना चाहिए वायुमंडल में जो क्या होते हैं, अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन होते हैं। इसको कहना चाहिए ये पहले या तो एन एच थ्री या फिर कहना चाहिए एन एच फोर में परिवर्तित करते हैं। ठीक है, ये जो एन एच फोर होते हैं, अमोनियम होते हैं, इसको आगे चलकर कहना चाहिए एन ओ टू और आगे चलकर कहना चाहिए एन ओ थ्री में बदलते हैं। ये जो राइजोबियम होते हैं, एजेटोबैक्टर होते हैं, ये सब कहना चाहिए नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोबैक्टर होते हैं, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य करते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर कहना चाहिए उत्तर क्या हो जाएगा, ए। आगे क्वेश्चन है, फ्रैंकिया एक बैक्टीरिया है, फ्रैंकिया एक बैक्टीरिया है, किस नॉन लेग्यूम पौधे में पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन फिक्सेशन कर सकता है? नॉन लेग्यूम मतलब दाल देने वाले पौधे को छोड़कर, जैसे कि कहना चाहिए एक साइकस होता है, ये कहना चाहिए जिम्नोस्पर्म का एक पादप होता है। क्लियर? ये जो फ्रैंकिया होते हैं एक बैक्टीरिया है, इसी कहना चाहिए जो साइकस होती है इनके रूट में पाए जाते हैं और नाइट्रोजन फिक्सेशन का कार्य करते हैं। जो राइजोबियम होते हैं वो इसमें पाए जाते हैं लेग्यूम में, दाल देने वाले में। और जो फ्रैंकिया होते हैं इस साइकस में पाए जाती है। एक जिम्नोस्पर्म पादप है, इसको लिविंग फॉसिल या फिर जीवित जीवाश्म कहा जाता है, हमारे लिए उतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। ठीक है जी। आगे है वह जीवाणु जो एन ओ टू या एन ओ थ्री को मुक्त एन टू में परिवर्तित करते हैं, क्या कहलाते हैं? ये कहना चाहिए जो नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं जस्ट इसके उल्टे कार्य करते हैं। देखिए यहाँ पर एक है नाइट्रिफिकेशन और एक है डीनाइट्रिफिकेशन। ये तो पूर्ण रूप से कहना चाहिए गलत है, पैरासाइट है ही नहीं है, सेप्रोफाइटिक है ही नहीं है। एक नाइट्रीफाइंग या नाइट्रिफिकेशन करने वाले बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, वायुमंडल के नाइट्रोजन को एन एच थ्री में चेंज करेंगे। ठीक है, आगे चलकर इसको एन ओ टू में, फिर आगे चलकर एन ओ थ्री में। ये नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया जैसे एजेटोबैक्टर है, राइजोबियम है, फ्रैंकिया है। ठीक है, और जो डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं ये जस्ट उल्टा कार्य करते हैं, ये ऐसे चेंज करेंगे, मतलब नाइट्रेट को किस में चेंज कर देंगे, एन टू में चेंज कर देंगे, जस्ट उल्टे कार्य करते हैं। इसी कारण इसको नाइट्रिफिकेशन के जस्ट उल्टे कहा जाता है, डीनाइट्रिफिकेशन। डीनाइट्रिफिकेशन भी बहुत महत्वपूर्ण है। हम लोग बोलेंगे केवल नाइट्रिफिकेशन ठीक है क्योंकि इससे भूमि की उर्वरा शक्ति क्या होती है, बढ़ती है, क्योंकि पौधे कहना चाहिए नाइट्रिफिकेशन करने के कारण ही उनको नाइट्रोजन मिलता है। लेकिन मान लो डीनाइट्रिफिकेशन नहीं होगा तो नाइट्रोजन चक्र प्रभावित हो जाएगा। नाइट्रोजन चक्र प्रकृति में हमेशा चलती रहती है, इसी कारण प्रकृति में हमेशा कहना चाहिए अठहत्तर प्रतिशत क्या होती है, बनी रहती है। यदि कहना चाहिए नाइट्रोजन चक्र नहीं चलेगा तो प्रकृति में अठहत्तर प्रतिशत नहीं पाया जाएगा। क्लियर। आगे क्वेश्चन है, फोटो ऑटोट्रोपिक बैक्टीरिया कौन सा है? फोटो ऑटोट्रोपिक बैक्टीरिया कौन सा है? तो उत्तर क्या है, रोडोस्पाइरिलम। रोडोस्पाइरिलम। जैसे कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो ऑटोट्रॉप्स तो होते हैं, क्या होते हैं, ऑटोट्रॉप्स होते हैं, स्वयं पोषी होते हैं, लेकिन ये आगे चलकर कहना चाहिए दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। एक होता है फोटो सिंथेसिस और एक को बोल सकते हैं कीमोसिंथेसिस। ठीक है, ये कीमोसिंथेसिस भी ऑटोट्रॉप्स है और ये फोटोसिंथेसिस भी क्या है, ऑटोट्रॉप्स है। क्लियर। अंतर यह होता है कि फोटो सिंथेटिक बैक्टीरिया प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बनाएंगे, फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेटिक प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन का स्वयं बनाएंगे। ये फोटो सिंथेसिस नहीं होते हैं, ये कीमोसिंथेसिस होते हैं, मतलब रसायन संश्लेषणी। ये कुछ रसायनों की सहायता से अपना भोजन बना सकते हैं, जैसे कि हाइड्रोजन है, सल्फर है, आयरन है, इन रासायनिक पदार्थों की सहायता से अपना भोजन बनाते हैं, जिसके कारण इसको कहा जाता है कीमोसिंथेसिस, रसायन संश्लेषणी। क्लियर। तो आपको यहाँ पर बताना है फोटो ऑटोट्रोपिक बैक्टीरिया कौन सा है, तो उत्तर क्या है यहाँ पर, रोडोस्पाइरिलम। रोडोस्पाइरिलम मतलब ये भी कहना चाहिए पौधे के समान है, क्योंकि पौधे में क्या होते हैं, फोटो ऑटोट्रॉप्स होते हैं। क्लियर। आगे है डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया का उदाहरण है। डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया का उदाहरण है। ठीक है जी, ये, ये जस्ट कहना चाहिए नाइट्रिफिकेशन के उल्टे कार्य करते हैं, मतलब ये नाइट्रोजन को धीरे से किस में बदलते हैं, ये नाइट्रेट में बदलते हैं। यदि ये कहना चाहिए ऐसे करते हैं, ये जस्ट अपोजिट हो गया है। ठीक है, ये जो डीनाइट्रिफिकेशन होते हैं उसका उत्तर है स्यूडोमोनास। क्या होते हैं, स्यूडोमोनास। ये डीनाइट्रिफिकेशन करते हैं, मतलब ये कहना चाहिए जो नाइट्रेट होते हैं इसको ये किस में चेंज कर देते हैं, एन टू में चेंज कर देते हैं, ये डीनाइट्रिफिकेशन होते हैं। क्लियर। आगे एवं लास्ट क्वेश्चन है, प्रोबायोटिक्स होते हैं। प्रोबायोटिक्स होते हैं तो आपको बताना है प्रोबायोटिक्स क्या है। तो उत्तर क्या है, फूड मटेरियल में जो जीवित सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। फूड मटेरियल हमारे जो कहना चाहिए खाद्य पदार्थ है, यदि उसमें कहना चाहिए जीवित सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं तब उसको प्रोबायोटिक्स कहते हैं। क्लियर। ये रहने को कहना चाहिए छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन ये अधिकांश लोगों को पता नहीं है कि प्रोबायोटिक्स क्या है। ठीक है, तो ये फूड मटेरियल में पाए जाने वाले लिविंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। क्लियर। तो यहाँ पर कहना चाहिए हमारा ये आज का जो टेस्ट है बैक्टीरिया से संबंधित जो रिप्रोडक्शन है या फिर जो लाइफ साइकिल है, इनसे संबंधित जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये कहना चाहिए यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले दिन पुनः अध्ययन करेंगे। ये जो किंगडम मोनेरा है इसके अंतर्गत जो जीवाणु से अन्य जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जैसे जीवाणु से होने वाले रोग एनिमल में भी होते हैं और पौधे में भी होते हैं। एक्टिनोमाइसिटीज का कुछ क्वेश्चन, माइकोप्लाज्मा का कुछ क्वेश्चन, साइनोबैक्टीरिया का कुछ क्वेश्चन, ठीक है। ये तीन टेस्ट की सहायता से आपका लगभग कहना चाहिए फंडामेंटल क्लियर हो जाएगा। लेकिन आप ऑब्जेक्टिव से पहले आपके पास जो भी बुक है उसका अध्ययन करिए, मेरे यूट्यूब चैनल उसका अध्ययन करिए, उसके बाद आप टेस्ट करिए, आप होमवर्क करिए। यदि आप इतना करते हैं तो आपका बारहवीं बायोलॉजी में अंक 95 तो आएगा ही आएगा। आप Neet बायोलॉजी में भी प्रथम ईयर में ही कहना चाहिए फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आप अच्छे से अच्छा स्कोरिंग कर सकते हैं। मतलब आप मान लो कहना चाहिए आप ग्यारहवीं बायोलॉजी में हैं और Neet आपका उद्देश्य है, डॉक्टर का आप टारगेट लेकर चल रहे हैं, तो आप मेरे कहना चाहिए सभी जो यूट्यूब में जितने भी वीडियो है, जितने भी ऑब्जेक्टिव है, उन सबको आप प्रैक्टिस करिए, तो आपको पहले अटेम्प्ट में ही Neet बायोलॉजी में अधिक से अधिक अंक मिलेगा। क्लियर। आप दूसरे यूट्यूब चैनल का अध्ययन करेंगे तो वहाँ पर देखेंगे केवल वो थ्योरिकल पढ़ाते हैं Neet लेवल का, लेकिन वो प्रैक्टिस वर्क आपको नहीं कराएंगे। और यहाँ पर मैं उस चैप्टर से संबंधित चालीस, पचास, साठ, किसी में सत्तर, किसी में सौ तक कहने चाहिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मिलेगा। और ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा जो कई पुस्तकों में नहीं मिलते हैं, या फिर जो Neet में आए हुए क्वेश्चन है, व्यापम में आए हुए क्वेश्चन है, पीएससी, यूपीएससी, ठीक है जी, Pgt, सेट, Net, इन सब में आए हुए क्वेश्चन आपको यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, तो आज के लिए केवल कितना ही। अगले दिन अध्ययन करेंगे हम लोग किंगडम मोनेरा के अंतर्गत एक और टेस्ट को लेकर। ठीक है जी, तब तक के लिए ओके।